So hey guys, welcome to CodeOps. तुम्हारा नेक्स्ट question है max rectangle in binary matrix. तो इस question में हम लोगों के पास एक Binary Matrix गिवन होती है गाइस, एक Binary Matrix गिवन होती है एंड इसमें हम लोगों को फाइंड करना होता है Maximum rectangle जो भी इसमें बन रहा है। तो जैसे यहाँ पे देखो, एग्जाम्पल से मैं आप लोगों को समझाता हूँ। ये एक Binary Matrix हम लोगों को गिवन है, इसमें हम लोगों को फाइंड करना है Maximum rectangle. तो देखो क्या होगा, ये एक रेक्टेंगल बनेगा जिसका कि एरिया क्या हो जाएगा, टू बाई थ्री का है ये, तो सिक्स हो जाएगा इसका एरिया, है ना। इसी तरह एक रेक्टेंगल ये बन जाएगा, यहाँ पे देखो एक रेक्टेंगल ये बन जाएगा, अगर इसकी बात करें तो फोर बाई टू का है, तो इसका जो एरिया है वो एट हो जाएगा, ठीक है। इस तरह देखें तो एक रेक्टेंगल हम लोग के पास यहाँ बन रहा है जिसका कि एरिया क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। तो इस तरह कुछ करके यहाँ पे क्या बन रहा है, बहुत सारे रेक्टेंगल्स बन रहे हैं, लेकिन जो सबसे बड़ा रेक्टेंगल है उसका एरिया जो है वो एट है। एंड यहाँ पे देखो आप लोग आउटपुट में एट है। एंड वो देखो मैट्रिक्स कैसा दिख रहा है, ये वाला मैट्रिक्स जो यहाँ से हम लोगों ने लिया था, इस वाले मैट्रिक्स की जो एरिया है वो एट है। तो इसको बेसिकली हम लोगों को क्या निकालना है कि हम लोगों को एक रेक्टेंगल निकालनी है जिसका कि एरिया जो है वो मैक्सिमम है एंड उसके एरिया को रिटर्न कर देना है। तो ये सिंपल सा question है गाइस। तो I hope कि आपको question क्लियर हो गया होगा। तो चलिए देखते हैं कि इसको हम लोग सॉल्व कैसे करेंगे। तो देखो थोड़ा सा इसको इरेज कर लेते हैं गाइस, थोड़ा सा इसको इरेज कर लेते हैं। एंड एक question मैंने हम लोगों ने डिस्कस किया था गाइस, अगर आपको याद हो तो एक question हम लोगों ने देखा था क्या, largest rectangle, largest rectangle in histogram, largest rectangle in histogram एक question हम लोगों ने किया था, जस्ट इससे पिछला वाला वीडियो होगा, तो आप लोग जाके मेरे Playlist में देख सकते हो। तो उस question को देख के आओ गाइस, यहाँ पे मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि उस question को देख के आओ, क्योंकि इस question में ना हम लोग इस question को डायरेक्ट यूज़ करते हैं। तो उस question को देख के आओ। एंड यही हिंट था गाइस, ये सबसे बड़ा हिंट है इस question में। तो उस question को आप लोग देखना एंड इस question को ट्राई करना आप लोग खुद से बनाने का। अगर हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो वीडियो को कंटिन्यू करके देखना, ठीक है। तो देखो इस question में भी सेम हम लोग यही करेंगे। सेम क्या करेंगे कि हम लोग हर रो में, हर रो को बेस बना के देखेंगे कि कितना Maximum rectangle हम लोगों को मिल सकता है, कितने मैक्सिमम एरिया हम लोगों को मिल सकता है। तो हम लोग बेसिकली रो वाइज ट्रेवर्स करेंगे इस Binary Matrix में। तो देखो पहली रो है हम लोगों के पास क्या, पहली रो हम लोगों को मिली ज़ीरो वन वन एंड ज़ीरो, ठीक है। तो अगर इसको हम लोग ब्लॉक्स के फॉर्म में रिप्रेजेंट करें तो ये ज़ीरो है, यहाँ पे एक साइज़ की ब्लॉक है, यहाँ पे भी एक साइज़ की ब्लॉक है एंड ये ज़ीरो है, ठीक है। तो देखो इसमें ये हमारे पास अब क्या बन गई, ये हमारे पास बन गई Histogram. एंड इसका हम लोग अगर निकालें मैक्सिमम एरिया, इसका अगर हम लोग मैक्सिमम एरिया निकालें तो इसका मैक्सिमम एरिया क्या हो जाएगा इस, तो I think कि ये है, ये वाला रेक्टेंगल है जिसकी कि एरिया जो है वो दो है, है ना। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग रो वाइज ट्रेवर्स करेंगे, रो वाइज ट्रेवर्स करेंगे एंड हम लोग उस वाले फंक्शन को कॉल कर देंगे। कौन सा function, largest rectangular area in histogram, जिससे कि हम लोग को क्या मिल जाएगा, एरिया मिल जाएगा, ठीक है। तो हम लोग को क्या मिल गया, टू मिल गया, तो हम लोग टू को रख लेते हैं। एंड अब हम लोग आ गए सेकंड वाले रो पे गाइस, है ना, सेकंड वाले रो पे आ गए। तो अब देखो, अब हम लोग कंसीडर करेंगे इस पूरे मैट्रिक्स को, इस पूरे मैट्रिक्स को हम लोग करेंगे कंसीडर, जितना भी येलो पार्ट में है। तो इसमें देखो अब यहाँ से हमारी जो मैट्रिक्स है, जो हमारा जो एरे है वो क्या बन जाएगा, वो बन जाएगा जैसे कि इन दोनों एलिमेंट्स को प्लस कर देंगे हम लोग, तो यहाँ पे आ जाएगा वन, फिर इसी तरह यहाँ पे आ जाएगा टू, फिर से two and zero plus one यहाँ पे आ जाएगा वन, ठीक है। तो हमारी मैट्रिक्स बन गई अब क्या, वन टू टू वन, हमारी एरे ये बन गई। तो अगर इसका डायग्राम बनाए, इसका अगर Histogram बनाए, तो इसमें अगर हम लोग देखें कि मैक्सिमम एरिया क्या होगी, तो एक साइज़ का ब्लॉक, फिर दो साइज़ का ब्लॉक, फिर से दो साइज़ का ब्लॉक एंड फिर एक साइज़ का ब्लॉक, ठीक है। तो इसमें देखो, इसमें एक तो रेक्टेंगल ये बन रहा है, एक रेक्टेंगल ये बन रहा है जिसकी कि एरिया क्या है, जिसकी एरिया है फोर, एंड एक रेक्टेंगल ये बन रहा है जिसमें भी एरिया जो है वो फोर है, क्योंकि टू विड्थ है एंड टू हाइट, तो ये भी फोर है। तो यहाँ से हम लोगों को मैक्सिमम एरिया क्या मिल रहा है, फोर मिल रहा है। तो प्रीवियस हम लोगों को टू मिल रहा था, तो ये अब अपडेट होके क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। क्योंकि अभी तक जो हमारा Max Area Rectangle है वो क्या मिल रहा है, वो फोर मिल रहा है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं थर्ड रो में, ठीक है, थर्ड रो में देखते हैं तो देखो अब हम लोग आ गए थर्ड रो पे। अब क्या है, वन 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 है, तो इन सारे में वन प्लस हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, फिर से एक बार बना लेते हैं इसको। तो देखो हमारी जो एरे है वो कैसी दिख रही होगी, वो अब दिखेगी टू थ्री थ्री एंड टू, है ना, टू थ्री थ्री टू। तो अगर इसका मैट्रिक्स बनाया दो साइज़ का, ये तीन साइज़ का, ये भी तीन साइज़ का एंड ये दो साइज़ का, तो ये डायग्राम इसका दिख रहा है। तो ये एक Histogram है। तो इसमें देखो गाइस, इसमें मैक्सिमम एरिया क्या होगा, इसमें मैक्सिमम एरिया मैं समझता हूँ कि ये होगा, एंड चार विड्थ एंड दो हाइट है, तो फोर इंटू टू एट। एक और देख लेते हैं, जैसे कि ये हमारे पास रेक्टेंगल है, ये तीन तीन साइज़ वाली, तो इसकी जो विड्थ है वो टू है एंड हाइट थ्री है, तो सिक्स आएगा एरिया। तो सिक्स नहीं लेंगे तो हमारे पास मैक्सिमम एरिया जो है वो आ गई एट, ठीक है। अब देखो गाइस, अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है। अब देखो, अब हम लोग आ गए लास्ट वाले रो पे एंड हमारे पास है वन वन जीरो जीरो, ठीक है, वन वन जीरो जीरो, ठीक है। यहाँ पे हम लोग प्लस करते हैं, two plus one three and यहाँ पे क्या हो जाएगा, three plus one which is four. And यहाँ पे देखो गाइस, यहाँ पे हो सकता है आप लोग सोच रहे हो कि यहाँ पे जीरो है तो यहाँ पे थ्री रहने दो एंड यहाँ पे टू रहने दो। एक बार इसका ब्लॉक बनाते हैं, एक बार इसकी बिल्डिंग बना के देखते हैं। तो देखो तीन साइज़ की ब्लॉक, ठीक है, ये बन गया तीन साइज़ की ब्लॉक, एक बन गई चार साइज़ की ब्लॉक। अब देखो गाइज यहाँ पे है ज़ीरो, तो इसका क्या मतलब है कि नीचे, नीचे से जगह खाली है एंड ऊपर तीन साइज़ का ब्लॉक है, ऊपर तीन साइज़ का ब्लॉक है एंड बेस है ही नहीं। एंड यहाँ का टू का मतलब है, देखो यहाँ ज़ीरो है तो इसमें बन जाएगा दो साइज़ की ब्लॉक एंड बेस खाली है, तो फ्लाइंग बिल्डिंग जैसा कुछ कंसेप्ट बन रहा है। तो ऐसा तो हम लोग नहीं करेंगे। तो कभी भी अगर हम लोगों को एरे में ज़ीरो मिलता है, कभी भी Binary Matrix में हम लोगों को ज़ीरो मिलती है, तो हम लोग यहाँ पे क्या कर देंगे, हम लोग सिंपली कर देंगे ज़ीरो। तो इसको हम लोग चेंज कर देंगे तो यहाँ आ जाएगा ज़ीरो ज़ीरो। तो ऐसा कोई कंसेप्ट नहीं होगा फ्लाइंग बिल्डिंग, मतलब उड़ता हुआ बिल्डिंग नहीं देखना है हम लोगों को। यहाँ आ जाएगा ज़ीरो एंड यहाँ भी आ जाएगा ज़ीरो, ठीक है। अब ये बन गई Histogram, इसका एरिया निकाल लेंगे तो I think ये हो जाएगा थ्री क्रॉस टू, तो three into two which is six, तो सिक्स आ जाएगा। लेकिन हमारे पास जो Maximum Rectangle का एरिया है वो पड़ा हुआ है एट, एंड ये जो रेक्टेंगल है ये ये वाली है, देखो ये वाली रेक्टेंगल है जिसका कि एरिया जो है वो एट है, जिसको मैं शेड कर रहा हूँ, एंड एट है। एंड यहाँ पे आप लोग आउटपुट भी देख सकते हो गाइस, यहाँ पे आप लोग आउटपुट देखो, आउटपुट भी एट है, तो एट हम लोग सिंपली कर देंगे रिटर्न। तो ये इसका का एक्सप्लेनेशन था गाइस। तो इसको एक बार कर लेते हैं समअप एंड देख लेते हैं कि हम लोग को करना क्या क्या है ना, करना कैसे है हम लोग। ठीक है, यूज़ तो कर लेंगे largest rectangular area in histogram को, लेकिन देख लेते हैं कि करेंगे कैसे। ठीक है, तो ये हमारे पास मैट्रिक्स है, इसको थोड़ा क्लियर कर लेते हैं। हाँ, तो हमारा डायग्राम क्लियर हो गया। तो देखो सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले निकालना है पहले रो के लिए एरिया। तो एरिया हम लोग निकाल लेंगे फर्स्ट रो के लिए, है ना, फर्स्ट रो के लिए हम लोग निकाल लेंगे एरिया। ठीक है, अब अगर हम लोग सेकंड रो पे आते हैं तो सेकंड रो को हम लोगों को इसके एलिमेंट्स को चेंज करना है, जो भी प्रीवियस रो होगा उसके एलिमेंट्स हम लोग को इसको ऐड कर देना है ना, सिंपली ये काम करना है। तो देखो यहाँ पे वन है, तो इसके प्रीवियस रो में हम लोगों ने देखा जीरो था तो ये रह गया वन का वन। ठीक है, वन था इसके प्रीवियस रो में देखा तो ये है वन, तो यहाँ आ जाएगा टू। ठीक है, यहाँ वन था इसके प्रीवियस रो में वन मिला तो यहाँ आ जाएगा टू, एंड इसके प्रीवियस रो में जीरो था तो यहाँ वन ही रहेगा। ठीक है, तो अब हमारी जो रो है वो कन्वर्ट हो गई किसमें, one two two one, and फिर से हम लोग एरिया निकाल लेंगे, फिर से हम लोग एरिया निकाल लेंगे एंड एक हम लोग ले लेंगे Max Area जिसमें कि हम लोग स्टोर करते जाएंगे मैक्सिमम एरिया को, एंड लास्ट में हम लोग कर देंगे उसको रिटर्न। तो इस तरह काम करेंगे। तो इस तरह हम लोग रो वाइज ट्रेवर्स करेंगे एंड वैल्यूज़ को अपडेट करते रहेंगे। एंड लास्ट में कभी भी अगर हम लोग को if matrix of, if matrix of I J अगर हम लोग को जीरो मिलता है तो हम लोग उसको सिंपली कर देंगे, उसको हम लोग असाइन कर देंगे ज़ीरो, क्योंकि उसमें हम लोग, अ, उसके जो प्रीवियस रो है उससे हम लोग ऐड नहीं करेंगे वैल्यूज़ को, हम लोग सिंपली उसको ज़ीरो ही रहने देंगे। ठीक है, तो चलिए इस थिंकिंग के साथ हम लोग क्या करते हैं, इस थिंकिंग के साथ हम लोग कोड लिखने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो ना इस कोड को मैं यहाँ पे ले आता हूँ गाइस, क्योंकि टाइम वेस्ट होगा। मैं समझता हूँ कि अगर इस कोड को हम लोग फिर से लिखने जाएँ तो हमारा टाइम वेस्ट ही होगा। तो इस कोड को हम लोग कर लेते हैं कॉपी। एंड मेरी आपसे रिक्वेस्ट है गाइस कि पिछला वीडियो जरूर देख के आ जाओ, क्योंकि एक वीडियो में सारे चीज़ को समझाना यार पॉसिबल नहीं है, क्योंकि काफ़ी लंबी हो जाएगी फिर वीडियो। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोगों ने ले आया इस फंक्शन को, अब हम लोग यहाँ पे निकाल लेते हैं, अपना काम कर लेते हैं। ठीक है, तो देखो, अ, फंक्शन का नाम है लार्जेस्ट रेक्टेंगल एरिया, इसको कर लेते हैं कॉपी एंड यहाँ हम लोग ले लेते हैं। तो I N T area हम लोग निकाल लेंगे। एरिया निकाल लेंगे कैसे, लार्जेस्ट रेक्टेंगुलर एरिया में हम लोग पास कर देंगे अपना फर्स्ट रो, है ना, फर्स्ट रो हम लोगों ने पास कर दिया। ठीक है, एंड ये फंक्शन सिर्फ एरे ही लेता है ना, हाँ एरे ही लेता है। तो हम लोगों ने फर्स्ट रो का, तो हम लोगों के पास एरिया आ गया किसका, फर्स्ट रो का। ठीक है, अब हम लोग इसमें ट्रेवर्स करेंगे for I N T I equals to one से I is less than N तक एंड आई प्लस प्लस। ठीक है, अब हम लोगों को वैल्यूज़ को चेंज करनी है, वैल्यूज़ को चेंज करनी है तो हम लोग ट्रेवर्स करेंगे इसमें J is less than M column में एंड वैल्यूज़ को चेंज करेंगे। तो अगर if M of I J, अगर एम ऑफ आई जे, अगर मैट्रिक्स ऑफ आई जे में वन पड़ा है, वन पड़ा है तभी हम लोग चेंज करेंगे, अगर वन नहीं पड़ा है तब तो मैट्रिक्स ऑफ आई जे में सिंपली ज़ीरो पुट कर दो, है ना। ये क्या बताया मैंने यहाँ पे देखो, ये मैंने क्या लिखा कि अगर वन है, अगर वन है किसी भी मैट्रिक्स पे, अगर वन है तब क्या करो, अपने पिछले से जाके उस डेटा को ऐड करो, है ना, ऐड करो। लेकिन अगर ज़ीरो है, अगर ज़ीरो है तो सिंपली यहाँ पे कर दो ज़ीरो पुट, उसको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसलिए हम लोग को ये काम करना पड़ेगा यहाँ पे।
तो अगर एम ऑफ आई जे में वन पड़ा है तो क्या करो, एम ऑफ आई जे में ऐड कर लो, किसको ऐड कर लो, अपने प्रीवियस रो के वैल्यू को। तो M of I minus one J, I minus one J कर देंगे। तो आई जैसे करंट रो है तो आई माइनस वन करेंगे तो हम लोग उसके ऊपर वाले रो पे पहुंचेंगे, तो उसकी जो भी वैल्यूज़ होगी उसको हम लोग इसमें ऐड कर लेंगे। तो ये सिंपल सा फ्लो है गाइस। एंड इस लूप के बाद हम लोग क्या करेंगे, हम लोग एरिया में, एरिया में हम लोग स्टोर कर लेंगे क्या, math dot maximum of, math dot maximum of area. And यहाँ से हम लोग कर देंगे इस वाले फंक्शन को फिर से कॉल, एंड इस फंक्शन को हम लोग कॉल कर देंगे किसमें, जो अब हमारी रो है, तो M of I, M of I में हम लोग कॉल कर देंगे। तो यहाँ से हमारे पास मैक्सिमम एरिया आ जाएगा, स्टोर हो जाएगा एरिया वाले वेरिएबल में, एंड इसको हम लोग कर देंगे रिटर्न। तो आई थिंक कि हमारा कोड हो चुका है गाइस, तो कर लेते हैं इसको कंपाइल। अगर कोई भी कंपाइलेशन एरर होगी तो वो मिल जाएगी, ठीक है। तो काफ़ी सिंपल सा सोल्यूशन था गाइस, आप लोगों ने देखा कि कैसे हम लोगों ने पिछले question को यूज़ करा। तो ये सबमिट हो रहा है, ये एक्सेप्ट हो रहा है, इसको कर लेते हैं सबमिट एंड फिर बात कर लेंगे इसकी टाइम एंड स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी के बारे में। तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी तो यार O of big of N cross M है, आप लोगों को भी दिख रहा होगा, क्योंकि पिछला वाला जो question है वो सॉल्व हो रहा था किसमें, वो हो रहा था बिग ऑफ एन में, है ना। एंड यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, एक फॉर के अंदर जीरो से लेकर के एम तक फिर से लूप चला रहे हैं। तो इसकी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है वो क्या हो जाएगी, मैं लिख देता हूँ। जो ओवरऑल टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है वो है big of N cross M, and जो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी है गाइज वो है big of M, big of M जो है वो इसकी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी है। So that's it for this video guys, and I hope कि कंप्लीट डिस्कशन आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। कुछ नया नहीं किया है हम लोगों ने गाइस, बस पिछला question को यूज़ किया है, तो पिछला वीडियो भी देख लेना। So that's it for this video guys, and I hope कि कंप्लीट डिस्कशन आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। तो जस्ट इन केस अगर वीडियो अच्छी लगी हो गाइस तो वीडियो को कर देना लाइक एंड कर देना चैनल को सब्सक्राइब, ताकि कोई भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप लोगों से मिस ना हो। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में गाइस, थैंक यू।